हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कुछ ही दिनों में बिहार में इलेक्शन कंडक्ट होने वाली है और इसकी तैयारी जो है बिल्कुल ज़ोरों शोरों से चल रही है। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं भागलपुर के द्वारा बिहार विधानसभा चुनाव 2020 को लेकर ये जारी की गई है इलेक्शन तैयारी को लेकर। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं विषय में है आसन्न विधानसभा चुनाव 2020 के क्रम में पोल ड्यूटी पर कर्मियों का डाटाबेस की तैयारी के लिए पदस्थापित कर्मियों की सूची विहित प्रपत्र में उपलब्ध कराने के संबंध में है। दोस्तों, बिहार में विधानसभा चुनाव 2020 होनी है और चुनाव की तैयारी जो है जोरों शोरों से चल रही है, यानी कि बिहार में जो चुनाव होगी ये तय समय पर ही कंडक्ट होगी, चुनाव संपन्न कर लिया जाएगा। ऐसी ये आस लगाई जा रही थी कि अभी जो संक्रमण अपने देश में फैला हुआ है, बिहार में भी फैला हुआ है, उसको देखते हुए इलेक्शन में थोड़ी डिले होगी, लेकिन आठ पाँच दो हज़ार बीस के डेट में भागलपुर के साथ साथ कुछ अन्य ज़िले से भी ये लेटर आ चुका है कि चुनाव की काम जो है शुरू हो चुकी है और बहुत जल्द आचार संहिता भी लागू हो जाएगी। वहीं पे बिहार टीईटी और CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थी का ये उम्मीद था कि बिहार विधानसभा चुनाव होने से पहले बिहार सरकार एक बार बहाली तो करेगी ही करेगी, चुनावी लॉलीपॉप को ध्यान में रखते हुए एक बार बहाली होगी, लेकिन ये भी आस जो है अब टूटने जा रही है। वहीं पे दूसरे तरफ बिहार स्टेट परीक्षा देने वाले अभ्यर्थी भी तड़प रहे हैं कि उनकी रिजल्ट कब जारी होगी और उनकी भी बहाली कब होगी। कुल मिलाकर कहा जाए तो बिहार के अभ्यर्थी जो बीएड और डीएलएड किए हुए हैं, शिक्षक बहाली का इंतजार कर रहे थे कि इलेक्शन से पहले उनकी बहाली की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। अब इस लेटर को देखने से ये स्पष्ट हो रही है कि अब बहाली की प्रक्रिया जो है इस चुनाव से पहले संपन्न नहीं होगी, चुनाव के बाद जो है जा सकती है आपकी बहाली प्रक्रिया, क्योंकि अब इलेक्शन की तैयारी शुरू हो चुकी है, बहुत जल्द आचार संहिता लागू हो जाएगी और बिहार शिक्षक बहाली और स्टेट बहाली जो है पूर्णतः से हुए कगार पर दिख रही है। दोस्तों, आप सभी अभ्यर्थी जो इस वीडियो को देख रहे हैं, आप लोग जो हैं एक दूसरे का साथ दे और कल ट्वीट अभियान जो चली है प्राथमिक का, उसमें कितना साथ किसको किसने दिया है वो स्पष्ट हो चुका है। हमारे यहाँ बहुत भारी संख्या में स्टूडेंट है, लेकिन ट्वीट की संख्या एक लाख हुआ है और इसकी फ़ायदा भी गवर्नमेंट उठा रही है। जहां इलेक्शन से पहले आपकी बहाली संपन्न हो जानी थी, वो बहाली जो है अब पूरी तरह फंसने के कगार पर आ चुकी है। अब जब तक आप सभी अभ्यर्थी एक साथ नहीं होंगे, एक साथ कदम के साथ कदम मिलाकर नहीं काम करेंगे, तब तक बिहार प्रारंभिक शिक्षक बहाली हो या स्टेट बहाली हो, संभव नहीं दिख रही है, क्योंकि इलेक्शन के बाद कोई भी सरकार आपकी बहाली करेगी ना करेगी वो आगे की बात है, लेकिन इलेक्शन से पहले अब उम्मीद कम लग रही है कि बहाली भी संपन्न हो पाएगी। तैयारी जो है शुरू हो चुकी है बिहार विधानसभा चुनाव 2020 की। दोस्तों, जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे कि लॉकडाउन की जो स्थितियां हैं वो धीरे-धीरे नॉर्मल किया जा रहा है और कुछ ही दिनों में इसे पूरी तरह छूट कर दी जाएगी, यानी कि लॉकडाउन जो है हटा दिया जाएगा। तो स्थिति ये बन रही है। इस लेटर को दिखाने का मेरा मुख्य उद्देश्य ये था कि आप सभी जो है प्रारंभिक शिक्षक बहाली प्रक्रिया हो या स्टेट की बहाली प्रक्रिया हो, आप सभी जब तक एक नहीं होंगे, एक साथ मंच पर नहीं आएंगे, तब तक बहाली प्रक्रिया संभव नहीं है। दोस्तों, मैं आपको याद दिला दूं कि Bihar TET 2017 में पेपर कंडक्ट हुई थी और जैसे ही अभ्यर्थियों का रिजल्ट आया, शिक्षकगण जो हैं सुप्रीम कोर्ट में चले गए। सरकार बार बार ये हवाला देती रही कि जैसे ही सुप्रीम कोर्ट से फाइनल डिसीजन सरकार के पक्ष में आती है, बहाली की प्रक्रिया कुछ ही महीनों में संपन्न कर दी जाएगी। और सरकार के पक्ष में आने में काफ़ी समय लगा, पक्ष में भी आया, लेकिन बहाली की प्रक्रिया में काफ़ी डिले हो गई और सरकार बहाना बनाते हुए चली गई और अभ्यर्थी जो है मजबूर थे, बहाली भी संपन्न नहीं हुई। वहीं पे अभ्यर्थियों के मांग पर, आंदोलन पर फाइनली अप्लाई की डेट निकाली गई। डेट भी निकाली गई तो दो महीना बाद अप्लाई करने का डेट निकाला गया, जिसके कारण इसमें भी लेट हो गया। और जो हमारे नियोजन कार्य में शिक्षक लगे हुए थे, जो काम तय सीमा पर करनी थी, जो जिस डेट पर करनी थी, उस डेट को वो काम जो है संपन्न नहीं हो पाई। यानी कि नियोजन कार्य में जो शिक्षक लगे हुए थे, कहीं ना कहीं उनका भी हाथ पैर गोड़ सिर सब लगा हुआ था प्रारंभिक शिक्षक बहाली प्रक्रिया को रोकने में। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस बहाली को रोकने में चाहे पूरा बिहार जो है लगा हुआ है, वहीं पे मैं आपको बता दूं कि अभी फाइनल स्टेज में अभी आपकी बहाली प्रक्रिया थी, इसी बीच शिक्षकगण जो है हड़ताल पर चले गए और हड़ताल जो है लंबी चली गई, जो फाइनली आज अंततः बिना वार्ता का टूट गया। मुख्यमंत्री जी जो चाहे वही किए हैं, अपनी इच्छा अनुसार ही हड़ताल को तोड़वाए हैं, कोई भी मांग पूरी नहीं हुई है। तो इसमें सबसे बड़ा धोखा बच्चों के साथ हुआ है, ठीक ना। आप बीटेट हो, CTET हो, जो भी बच्चे पास है उनके साथ ये बड़ा धोखा हुआ है। और दोस्तों मैं आपको ये भी याद दिलाते चलूँ कि इसी बीच एन का भी एक मुद्दा खड़ा हो गया, जिसके वजह से अभ्यर्थी जो है एन के कारण विवश हो गए और उनकी भी बहाली प्रक्रिया यानी कि प्राइमरी की बहाली प्रक्रिया जो है बिहार सरकार शिक्षा विभाग के द्वारा 11 फरवरी को स्थगित कर दिया गया, जो आज तक स्थगित ही है। और अब एक आस थी कि बिहार में इलेक्शन होगी, तो उससे पहले पंद्रह में भी ऐसा हुआ था, कुछ जिलों का नियोजन हुआ, इलेक्शन था इसलिए कुछ जिलों का नियोजन हुआ, फिर उसके बाद जो बच गए वो आज तक बचे हुए हैं। उसी तरह 2020 में हो रही है, इसमें तो एक चरण भी बहाली नहीं हो पाया। पता एकदम बिल्कुल साफ दिख रहा है बिहार टीईटी और CTET पास अभ्यर्थी का और स्टेट जो बहाल होने के लिए तैयार है, कहीं ना कहीं सभी का जो मन है अब खुलकर स्पष्ट होने लगा है कि बिहार प्रारंभिक शिक्षक बहाली प्रक्रिया जहां सरकार साथ नहीं दे रही है, जहां शिक्षक साथ नहीं दे रहे हैं, वहां पे अभ्यर्थी भी एक दूसरे का साथ नहीं दे रहे हैं, खुलकर एक दूसरे का विरोध कर रहे हैं। अब आपको सारे मुद्दाओं को भूलते हुए एक साथ आना होगा, अभी भी टाइम है, नहीं तो आचार संहिता लागू होने के बाद कोई भी कुछ भी नहीं कर पाएंगे और बहाली प्रक्रिया आगे कब होगी कोई नहीं जानता है, ठीक ना। तो ऐसी स्थिति बनी हुई है। आप सभी अभ्यर्थी जिस तरह से कल ट्वीट किए हैं, कल अपनी एकता दिखाए हैं, वैसी एकता तो आज तक किसी ने, ने नहीं देखा है, जहां पे ट्वीट करने से पहले अभ्यर्थी जो है अपने आप में एक दूसरे का विरोध करना शुरू कर दिया और फाइनली ट्वीट अभियान जो है एकदम चरम सीमा पर थी, जहां पे हर एक विद्यार्थी कितना सपोर्ट किए, आप जाकर ट्विटर अभियान चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से आपके सपोर्ट मिलने के बाद ये बहाली प्रक्रिया दोस्तों देख सकते हैं कि कितना सफल हो पाया है आप सभी के कारण। आप सभी जो है सपोर्ट नहीं किए हैं, मैं ब्लेम नहीं कर रहा हूँ। कल के ट्वीट अभियान को देखकर मैं ये बात स्टेटमेंट आप लोगों को मतलब बता पा रहा हूँ, कह पा रहा हूँ, ठीक ना। तो आप लोग खुद पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, विशेष क्या कहा जाए आप लोगों को, आप लोग खुद समझते हैं हर एक बात को। तो अब दोस्तों देख सकते हैं कि बिहार विधानसभा चुनाव 2020 को लेकर तैयारी जो है शुरू हो चुकी है और बहुत ज़ोरों शोरों से तैयारी शुरू हो चुकी है। चुनाव अपने नियत समय पर ही होगी, उसे टाला नहीं जा सकता है, ये बात इस लेटर से क्लियर हो चुकी है। और लॉकडाउन जो है वो बहुत जल्द नॉर्मल कर दिया जाएगा, ये भी आप ध्यान में रखें। धीरे धीरे देख सकते हैं आप छूट जो है मिलती जा रही है और बहुत जल्द फाइनली छूट जो है दे दी जाएगी। इसके बाद आचार संहिता लागू हो जाएगी और आचार संहिता लागू होने के बाद आप जानते हैं कि बिहार प्रारंभिक शिक्षक बहाली और इस बीच में कोई भी काम जो होती है आचार संहिता में नहीं होती है, तो बताने की बात नहीं, आप ऑलरेडी जानते हैं। तो इस तरह से देखा जाए तो बिहार प्रारंभिक शिक्षक बहाली हो या स्टेट बहाली हो, फंसती हुई नज़र आ रही है। 2015 में भी यही हुआ था, इलेक्शन से पहले कुछ लोगों को ज्वाइनिंग लेटर दिया गया, जैसे ही इलेक्शन ख़त्म हुई कुछ जिलों का भी नियोजन पत्र नहीं मिला था, फाइनल नहीं हो पाया था, उनका उसी तरह रह गया, अटक गया। और 2020 जो अभी आपका फाइनल स्टेज में है बहाली, इसका तो एक चरण भी बहाली नहीं हो पाया है। तो दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पर जो भी बहाली प्रक्रिया संपन्न होती है चुनाव के नाम पर होती है और इस बार चुनाव के नाम पर भी बहाली की प्रक्रिया संपन्न नहीं हो पाई। अभ्यर्थियों का ये आस था कि चुनाव है, बहाली प्रक्रिया संपन्न होगी। आप सभी से अनुरोध है कि एक हो, किसी का विरोध न करे और जल्द से जल्द मतलब ठोस कदम उठाई जाए, अन्यथा इस बहाली को भूलना ही बेहतर होगा। दोस्तों आपका क्या राय है अपना कमेंट में बताइए। साथ में दोस्तों इस वीडियो को शेयर करिए कि बिहार विधानसभा का चुनाव जो है नज़दीक है, तैयारी शुरू हो चुकी है और प्रचार प्रसार भी करना है, तो उसमें भी तो हम लोग को भाग लेना है। बिहार प्रारंभिक शिक्षक बहाली तो हो गई हम लोगों का। तो दोस्तों देख सकते हैं कि इस तरह से मैं आपके आहत नहीं करना चाह रहा हूँ, मैं इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा हूँ। और ये जो है अभ्यर्थी लोगों का गुस्सा है जो दिख रहा है और निकल रहा है, चाहे वो सरकार पर हो, चाहे हमारे शिक्षकगण जो नियोजन कार्य में लगे हुए थे, चाहे जो व्यवस्था है, बच्चों की मनोदशा है, उन सभी स्थिति को देखते हुए ये बातें निकल रही है, ठीक ना। तो आप लोग इस पे ध्यान दीजिए, एक साथ आइए, नहीं आइएगा तो उसका मज़ा जो सरकार तो ले ही रही है, शिक्षकगण भी ले रहे हैं और आपकी एकता को सब लोग जानते हैं कि आपकी एकता कितना प्रबल है और कितना किसको सपोर्ट कर रहे हैं वो सभी लोग जानते हैं। तो इसके साथ ही थैंक यू वीडियो देखने के लिए, चैनल पर बने रहने के लिए, पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।